नमस्कार, मैं प्रिया, पटना न्यूज में आपका स्वागत है। चलो जानते हैं पटना की फटाफट ग्यारह खबरों को। आज से शुरू होगा Bihar Diwas. आज से Bihar Diwas की शुरुआत होने वाली है। 22 मार्च से 24 मार्च तक पटना के ऐतिहासिक गांधी मैदान और Shri Krishna Memorial Hall में Bihar Diwas 2022 का कार्यक्रम आयोजित किया जाएगा। इसको लेकर ही जिलाधिकारी डॉक्टर चंद्रशेखर सिंह और वरीय पुलिस अधीक्षक मानवजीत सिंह द्वारा प्रतिनियुक्ति सभी दंडाधिकारी और पुलिस पदाधिकारी की briefing कार्यक्रम स्थल गांधी मैदान में की गई और साथ ही सभी अधिकारियों को अपने कर्तव्य पर ससमय उपस्थित होने और संयुक्त आदेश में प्रदत्त निर्देश के अनुरूप अपने अपने दायित्व का जवाबदेही से निर्वहन करने का निर्देश दिया गया है। आपकी जानकारी के लिए आपको बता दें कि इस कार्यक्रम के शांतिपूर्ण आयोजन और सफल और सुचारू रूप से संपादन सुनिश्चित कराने के लिए ही उक्त आदेश दिया गया है। Patna Metro परियोजना के निर्माण में आई तेजी। पटना वासियों को जल्द ही मेट्रो की सौगात पटना में मिलने वाली है, जिसकी उम्मीद भी अब इसलिए बढ़ गई है क्योंकि Patna Metro परियोजना के निर्माण में तेजी आई है, जिसके बाद ही अब उम्मीद ये भी जताई जा रही है कि 2024 से फेज वन का संचालन शुरू होने वाला है। मीडिया में चल रही खबरों के अनुसार राजधानी पटना में मेट्रो परियोजना का निर्माण कार्य भी प्रभावित हुआ। कोरोना के कम होने पर Patna Metro के निर्माण कार्य ने अब रफ्तार पकड़ ली है और फेज वन के साथ साथ फेज टू का भी निर्माण शुरू हो गया है। फेज वन में दानापुर से खेमनी चक वाया मीठापुर होकर मेट्रो चलेगी। वहीं फेज टू में PatnaJunction से आईएसबीटी वाया गांधी मैदान होते हुए मेट्रो का संचालन होगा। यात्रियों के लिए PatnaJunction के दोनों छोर पर चालू हुई may I help booth. Patna junction पर यात्रियों को कोई परेशानी ना हो, इसको ध्यान में रखते हुए रेलवे प्रशासन की तरफ से PatnaJunction के दोनों छोर में may I help you booth की शुरुआत हुई है। हालांकि होली के दो दिन बाद भी जंक्शन पर रेलवे प्रशासन की उम्मीद के अनुरूप यात्रियों की भीड़ नहीं दिखी। आपकी जानकारी के लिए आपको बता दें कि होली के बाद PatnaJunction से अलग अलग राज्यों में यात्रियों की लौटती भीड़ को देखते हुए रेल प्रशासन ने जरूरी तैयारी शुरू कर दी है। इसी बीच PatnaJunction के एक वरीय अधिकारी ने बताया कि जंक्शन से सोमवार को एक स्पेशल ट्रेन रवाना हुई। ये ट्रेन पटना से अमृतसर के लिए खुली थी। राष्ट्रीय जूनियर महिला हॉकी चैंपियनशिप के लिए बिहार टीम रवाना। बिहार महिला हॉकी टीम राष्ट्रीय जूनियर महिला हॉकी चैंपियनशिप में भाग लेने के लिए बीते दिन पटना से रवाना हो गई है। इसको लेकर हॉकी बिहार के महासचिव मुश्ताक अहमद ने बताया कि आंध्र प्रदेश के काकीनाडा में 25 मार्च से 3 अप्रैल तक आयोजित बारहवीं हॉकी इंडिया राष्ट्रीय महिला जूनियर चैंपियनशिप 2022 के लिए मीनाक्षी कुमारी के नेतृत्व में 18 सदस्यीय टीम रवाना हुई है। बिहार का पहला मैच 25 मार्च को मिजोरम से है, जबकि दूसरा मैच 27 मार्च को उत्तर प्रदेश की टीम से होगा। बिहार का अंतिम लीग मैच उनतीस मार्च को राजस्थान से होगा। बरौनी पटना मेमू जयनगर पटना समेत पांच ट्रेनें इस दिन होगी रद्द। यात्रीगण कृपया ध्यान दें। अगर आप भी आने वाले समय में बरौनी पटना मेमू जयनगर पटना समेत पांच ट्रेनों में सफर करने की सोच रहे हैं तो आपके लिए हमारी ये खबर कुछ खास है। रेलवे की तरफ से साझा की गई जानकारी के अनुसार पटना पाटलिपुत्र समेत अन्य स्टेशन से चलने वाली पांच ट्रेनें रद्द की गई हैं। हालांकि अलग अलग रेलखंड पर चल रहे काम के कारण 21 से 23 मार्च तक प्री एन और 24 मार्च को एनआई कार्य किया जाना है, जिसकी वजह से Barauni Patna MEMU special, Muzaffarpur Pataliputra MEMU special, Jaynagar Patna Jaynagar express, Vaishali Sonpur Vaishali special और पाटलिपुत्र दरभंगा मेमू स्पेशल का परिचालन 24 को रद्द रहेगा। बिहार लोक सेवा आयोग के रवैये पर पटना हाईकोर्ट दिखा नाराज। बीते दिन पटना हाईकोर्ट ने बिहार लोक सेवा आयोग के रवैये पर नाराजगी जताई है। इसको लेकर ही बीते दिन जस्टिस संजीव प्रकाश शर्मा ने डॉक्टर अखिलेश कुमार द्वारा दायर रिट याचिका पर सुनवाई की, जिसके बाद ही अब पटना हाईकोर्ट ने बिहार लोक सेवा आयोग के सचिव को 24 मार्च को कोर्ट में तलब कर दिया है। मिली जानकारी के मुताबिक पिछली सुनवाई में कोर्ट ने इक्कीस फरवरी दो हज़ार बाईस को बिहार लोक सेवा आयोग को जवाबी हलफनामा दाखिल करने के लिए समय दिया था, जिसके बावजूद न तो जवाबी हलफनामा दाखिल किया गया और न ही ऑफिसर इंचार्ज उपस्थित थे। पटना हाईकोर्ट ने संस्कृत शिक्षक को दी राहत। बीते दिन पटना हाईकोर्ट ने संस्कृत शिक्षकों को बड़ी राहत दी है, जिसके तहत ही पटना हाईकोर्ट ने अड़तीस साल तक काम करने वाले संस्कृत शिक्षकों को राहत देते हुए उनकी बर्खास्तगी के आदेश को रद्द कर दिया है। जस्टिस संजीव कुमार प्रकाश शर्मा ने याचिकाकर्ता संस्कृत शिक्षक चंद्रभूषण प्रसाद की याचिका पर सुनवाई करते हुए उन्हें सभी सुविधाओं के बाद उन्हें शिक्षक पद पर बहाल करने का आदेश दिया है। इस बाबत कोर्ट को याचिकाकर्ता के अधिवक्ता संतोष कुमार ने बताया है कि साल उन्नीस सौ इक्यासी में याचिकाकर्ता को सहायक संस्कृत शिक्षक के पद पर नियुक्त किया गया था। पटना में गंभीर समस्या बन गया जल जमाव। राजधानी पटना में गंभीर समस्या जल जमाव कर रहा है, क्योंकि सरकार के तमाम दलीलों के बावजूद जल जमाव अभी भी समस्या का कारण बनी हुई है। इसी बीच अब जल जमाव किस कारण से हो रही है, इसकी जानकारी निकल करके सामने आई है। पीर मुहानी से लेकर अंटा घाट तक 1430 मीटर लंबा बाकरगंज नाला पूरी तरह से कूड़ा पॉइंट बन गया है। नाले के दोनों तरफ घनी आबादी है। पीर मुहानी से शुरू होने वाले नाले की चौड़ाई भी घटकर आधी हो गई है। डॉक्टर आशुतोष विश्वास बने पटना आईजीआईएमएस के निदेशक। दिल्ली एम्स के डॉक्टर आशुतोष विश्वास को बीते दिन पटना आईजीआईएमएस के निदेशक के पद पर नियुक्त किया गया है। वो वर्तमान समय की बात करें तो वो अखिल भारतीय आयुर्विज्ञान संस्थान एम्स नई दिल्ली के औषधि विभाग के यूनिट हेड है। वो पैंसठ वर्ष उम्र और अधिकतम पाँच साल के लिए सेवा दे सकते हैं। इसमें एक वर्ष प्रोबेशन अवधि होगी। सरकार चाहे तो अधिकतम एक बार तीन वर्ष के लिए सेवा विस्तार दे सकती है। आपको बता दें कि आईजीआईएमएस पटना के बड़े सरकारी अस्पतालों में से एक है। पीजी में स्पॉट नामांकन के लिए इस दिन से शुरू होगा आवेदन। पटना विश्वविद्यालय के स्नातकोत्तर में एमएससी, एमकॉम और एमए में बची हुई सीटों पर स्पॉट नामांकन के लिए आवेदन की प्रक्रिया जल्द ही शुरू होने वाली है। मिली जानकारी के अनुसार स्पॉट नामांकन के लिए आवेदन 24 मार्च से शुरू होने वाला है। विश्वविद्यालय की तरफ से जारी आदेश में कहा गया है कि वैसे छात्र जिन्होंने पहले से आवेदन कर रखा है वो संबंधित विभागों में सीधे आवेदन दे सकते हैं। प्राप्त आवेदनों के बाद विभाग की तरफ से मेधा सूची के आधार पर छात्रों का नामांकन लिया जाएगा। योजना के अनुसार नामांकन की प्रक्रिया अट्ठाईस मार्च तक पूरी कर लेनी है। इसके बाद विश्वविद्यालय को रिपोर्ट देना है। बिहार में खत्म हुआ कोरोना का खौफ। बिहार में कोरोना के मामलों में गिरावट जारी है। यही कारण है कि कई वैज्ञानिक इसे शुभ संकेत के रूप में देखने लगे हैं। इन सब के बीच बिहार से राहत की खबर सामने आई है, जिसके तहत ही बिहार में कोरोना की तीसरी लहर का असर खत्म माना जा रहा है। पटना में कोरोना के उपचार के लिए चिन्हित चार प्रमुख अस्पताल कोरोना मुक्त घोषित कर दिए गए हैं। यानी अब यहाँ पर कोरोना के एक भी मरीज दाखिल नहीं है। पीएमसीएच, एनएमसीएच, आईजीआईएमएस और पटना एम्स को कोरोना फ्री घोषित किया गया है।
कल हमारे द्वारा पूछे गए सवाल का जवाब आप में से बहुत सारे यूजर ने हमें कमेंट करके दिया था, उसके लिए आपको बहुत बहुत धन्यवाद। आप में से जिन यूजर ने हमारे सवालों का जवाब दिया है उनके नाम है सोनू सिंह, प्रभा कुमारी, प्रहलाद जोशी, सुमन कुमार, राधेश्याम। आप इस तरह हमारे सवालों का जवाब देते रहे। हम हर दिन वीडियो के अंत में आपका नाम लेने की पूरी कोशिश करेंगे। तो चलिए बढ़ते आज के सवाल की और आज का सवाल कुछ इस प्रकार है, आपके अनुसार पटना की सड़कें पहले के मुकाबले ज्यादा विकसित हुई हैं या नहीं? अपने जवाब में कॉमेंट करके जरूर बताएं। इसके साथ ही आज के लिए बस इतना ही। पटना की बड़ी खबरों से अपडेटेड रहने के लिए हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकॉन दबाना ना भूलें। धन्यवाद।